My dear students, good morning. आज हम इस लेसन में अगला मॉडल MUST का प्रयोग के बारे में डिस्कस करेंगे, MUST को पढ़ेंगे। MUST का प्रयोग करने के जो कॉन्सेप्ट है उसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है वो है कंपल्सन। कंपल्सन अनिवार्यता जिसे हम कहते हैं। कंपल्सन वाले सेंटेंसेस हमेशा MUST के द्वारा ही लिखे जाते हैं। कोई अनिवार्यता हो, कोई काम करने की कंपल्सन हो जिसे फॉलो करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ऐसे कार्य हमेशा MUST के द्वारा अर्थात कंपल्सन या अनिवार्यता वाले सेंटेंसेस MUST के द्वारा लिखा जाता है। We must enter the office without any noise. हमें कार्यालय में बिना किसी आवाज के प्रवेश करना चाहिए। ये एक प्रकार की कंपल्सन है कि हम उस दौरान during entering the office we can't make a noise, हम आवाज नहीं कर सकते, ये एक कंपल्सन है। तो ऐसी कंडीशन को व्यक्त करने के लिए कंपल्सन वाले जो सेंटेंसेस होते हैं उनमें MUST का प्रयोग होता है। We must enter the office without any noise, तो यह MUST का उपयोग हो रहा है। ये सबसे इंपॉर्टेंट में है कंपल्सन वाले सेंटेंसेस में। Number second, to express command. Command व्यक्त करने के लिए, आज्ञा व्यक्त करने के लिए हम MUST का प्रयोग करते हैं। You must stay where you are, तुम वहीं रुको जहां तुम हो। She must attend all her classes, उसे अपनी सारी क्लासेस को आवश्यक रूप से अटेंड करना चाहिए। तो ऐसे सेंटेंसेस MUST के प्रयोग के द्वारा बनते, हम इन्हें MUST के द्वारा बनाते हैं। टू एक्सप्रेस कमांड, आज्ञा व्यक्त करने के लिए टू एक्सप्रेस कमांड वाले सेंटेंसेस में MUST का प्रयोग होता है। MUST के द्वारा हम ऐसे सेंटेंसेस को लिखते हैं। To express command, to express command हम है वो सेंटेंसेस में MUST का प्रयोग करते हैं। टू एक्सप्रेस कमांड, कमांड को व्यक्त करने के लिए हम MUST का प्रयोग करते हैं। She must attend all her classes.
Number third is to express strong advice. Strong advice के लिए, स्ट्रॉन्ग एडवाइस के लिए ऐसी सलाह जो हमें आवश्यक रूप से, आवश्यक परामर्श जो हमें फॉलो करना ही होता है, उसमें MUST का प्रयोग करते हैं। You must close all the doors in the night. आपको घर के सारे दरवाजे रात्रि को बंद करने चाहिए, ऐसी कंडीशन हो तो इनमें MUST का प्रयोग होता है। MUST के द्वारा हम सेंटेंस को लिखते हैं, MUST के द्वारा ही ऐसे सेंटेंसेस लिखे जाते हैं। तो जो हम, अ, फर्स्ट हमने पढ़ा अनिवार्यता, कंपल्सन वाला सेंटेंस। अ, सेकंड जो हमने पढ़ा वो to express command, number third है टू एक्सप्रेस स्ट्रॉन्ग एडवाइस। अब जो नेसेसिटी वाले जो सेंटेंसेस होते हैं उनमें भी MUST का प्रयोग होता है। We must work hard to pass, we must have oxygen to save our life. तो इन सेंटेंसेस में है वो MUST का प्रयोग होता है। तो MUST का शाब्दिक जो अर्थ है वो हम निश्चित रूप से चाहिए के अर्थ में इसे यूज करते हैं और इसका प्रयोग है वो अनिवार्यता, कंपल्सन के लिए, आवश्यकता, नेसेसिटी, बाध्यता, परसुएशन, प्रबल संभावना, स्ट्रांग पॉसिबिलिटी और आवश्यक सलाह या परामर्श जिसे हम स्ट्रांग एडवाइस कहते हैं, और लॉजिकल इन्फेरेंस जो होते हैं, तर्कसंगत निष्कर्ष जो होते हैं, लॉजिकल इन्फेरेंस होते हैं, उनमें भी हम MUST का प्रयोग करते हैं। पहले जो हमने पढ़े इसको थोड़ा सा हम रिकॉल कर लेते हैं, थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं। पहले प्रकार के जो सेंटेंसेस हमने पढ़े वो है कंपल्सन वाला सेंटेंसेस। कंपल्सन वाला सेंटेंसेस अर्थात जिसमें एक प्रकार की अनिवार्यता है, ऐसा होना जरूरी है, ऐसे सेंटेंसेस कंपल्सन में, अनिवार्यता में आते हैं। We must enter the office without any noise, हमें बिना किसी आवाज के ऑफिस में प्रवेश करना चाहिए, तो एक प्रकार की कंपल्सन है। Number second is to express command, command व्यक्त करने के लिए to express command, she must attend all her classes. Number third, to express strong advice, you must close all the doors in the night. तो ऐसे सारे सेंटेंसेस में हम MUST का प्रयोग करते हैं। अब हमारे आरबीएससी के एग्जाम में MUST not से जुड़े हुए जो सेंटेंसेस है ये भी पूछे जाते हैं। MUST not या मस्टंट वाले सेंटेंसेस भी हमारे आरबीएससी के पैटर्न में है और हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो MUST not के प्रयोग को हम समझने का प्रयास करते हैं।
MUST not का प्रयोग एक प्रकार की, जैसे हम वर्जना या प्रतिबंध जो कहते हैं, जिस निषेध जिसे कहते हैं, ऐसे काम जो नहीं करने होते हैं, कानूनन उन्हें नहीं करना हमें चाहिए, ऐसे जो काम होते हैं वो प्रतिबंध में आते हैं, प्रोहिबिशन में आते हैं, वर्जना में आते हैं, वर्जित कार्य होते हैं या निषेध भी जिनको कहते हैं, एक ही मीनिंग ये रखते हैं। इंग्लिश में इसे प्रोहिबिशन में लिया जाता है और प्रोहिबिशन वाले सेंटेंसेस को शो करने के लिए हम MUST not का प्रयोग करते हैं, MUST not का प्रयोग करते हैं। प्रतिबंध प्रोहिबिशन को MUST not के द्वारा लिखा जाता है, MUST not के द्वारा इन्हें व्यक्त किया जाता है। जैसे मैं कहूँ कि तुम्हें टीबी है, तुम्हें धूम्रपान नहीं करना चाहिए, तो you have TB, you must not smoke, you must not smoke. तो अगर सेंटेंस में पहले कोई कंडीशन दे रखी है, सेंटेंस को पहले से दिखाया जा रहा है उसमें, तो आपको उस स्थिति के आधार पर, जैसे हमने समझा कि you have TB, TB की इसमें कंडीशन है, उसे टीबी है, टीबी से वो गुजर रहा है, तो ऐसी कंडीशन में उसे वर्जित है कि वो धूम्रपान नहीं करे। हालाँकि धूम्रपान वर्जित ही है, पर ऐसी कंडीशन में तो उसे कदापि नहीं करना चाहिए। तो you have TB, you must not smoke. कई बार हम हॉस्पिटल्स के आगे वगैरह जो पब्लिक पार्क्स वगैरह होते हैं, उनके आगे भी हम म्यूनसिपलिटी कॉरपोरेशन के द्वारा जो है वो एक बोर्ड पर कुछ लिखा रहता है, गाइडलाइन लिखी रहती है, और उसमें भी लिखा रहता है कि you must not park your vehicles at public places या in front of the garden और in front of the park. तो इसका मतलब है कि हमें पार्क में घूमने के दौरान अपने वाहनों को इनके आगे है वो नहीं पार्क करना चाहिए। एक जो प्रॉपर पार्किंग प्लेसेस जो दे रखी है, साइट जो दे रखी है, वहीं हमें व्हीकल छोड़ने चाहिए, पार्क करने चाहिए। हम इधर उधर इन्हें या पब्लिक प्लेसेस में नहीं छोड़ सकते। तो ऐसी कंडीशन में भी प्रोहिबिशन होता है। कई बार आदेश तथा चेतावनी के साथ नकारात्मक सलाह व्यक्त करने वाले जो सेंटेंसेज होते हैं उनमें भी है वो MUST का प्रयोग होता है। To express order, negative advice with warnings, you must not overtake from the left. आप बाएँ से दूसरे वाहनों से आगे नहीं निकल सकते या नहीं निकलना चाहिए, लेफ्ट से हम नहीं निकल सकते। कई बार हम हाईवे की अथॉरिटी के द्वारा या जो एनएचएआई की जो अथॉरिटी जो होती है, एनएचएआई की जो रोड्स होती है, national highway authorities of India, उनकी सड़क पर हम बोर्ड देखते हैं और बोर्ड पर लिखा रहता है कि आप ऐसा न करें। तो सारा जो ये गाइडलाइन जो होती है वो MUST के प्रयोग के द्वारा लिखी रहती है, MUST NOT के द्वारा इसे शो किया जाता है। MUST NOT का मतलब है आपको प्रतिबंध दिखा रहा है, प्रोहिबिशन दिखा रहा है। तो जो हम इस लेसन में MUST और MUST NOT को रीड कर रहे हैं, एक बार से मैं आपको रिकॉल करवा देता हूँ, हल्के से और समझ लेते हैं कि हमने इस लेसन में जो MUST को पढ़ा, MUST को निश्चित रूप से चाहिए के अर्थ में हम पढ़ते हैं और इस मॉडल का प्रयोग अनिवार्यता, कंपल्सन के तौर पर, अनिवार्यता, ऐसा करना अनिवार्य है, कंपल्सन है, ऐसे काम के लिए MUST का प्रयोग होता है। आवश्यकता, नेसेसिटी वाले सेंटेंसेस, नेसेसिटी वाले सेंटेंसेस भी MUST के द्वारा शो किए जाते हैं, MUST के द्वारा लिखे जाते हैं। नंबर थर्ड is, uh, persuasion, बाध्यता, बाध्यता हो और प्रबल संभावना हो, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी। उसके अलावा आवश्यक सलाह या परामर्श हो, स्ट्रॉन्ग एडवाइस हो, तर्कसंगत निष्कर्ष हो, लॉजिकल इन्फेरेंसेस हो, तो इन्हें व्यक्त करने के लिए हम MUST का ही प्रयोग करते हैं। अब स्टूडेंट्स के दिमाग में ये चीज़ भी आ रही होगी कि मॉडल का वेटेज तो बहुत कम है, दो नंबर का है, पर हम इन्हें बहुत, अ, टॉपिक वाइज काफ़ी लंबे समय से पाँच सात दिन से पढ़ रहे हैं। तो ये आपके आरबीएससी के पैटर्न में दो नंबर के वेटेज के साथ साथ हम जो कोई भी राइटिंग स्किल जो हमारी होती है, हम जो राइटिंग का काम करते हैं उसमें भी इसे अब इसकी कॉन्सेप्ट को अगर अच्छे से हम लिखते हैं तो एक अच्छा हम आर्टिकल लिख सकते हैं, अच्छा पैराग्राफ लिख सकते हैं, अच्छा कोई भी राइटिंग का काम, लेटर्स वगैरह, पैराग्राफ जो होते हैं उनमें जनरल GRAMMAR को फॉलो करते हुए हम अगर इसको प्रॉपर वे में लिखते हैं तो एग्जामिनर पर हमारा पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है, तो मार्क्स आप अच्छे ऑब्टेन कर पाते हैं। तो इसका इसके साथ साथ राइटिंग में भी बहुत बड़ा यूज है, तो इसकी कॉन्सेप्ट क्लियर होनी चाहिए ताकि हम एग्जाम में अच्छे नंबर आ सके। इंग्लिश पर काफ़ी आप अच्छी कॉन्फिडेंस के साथ इंग्लिश को लिख सके। अब अनिवार्यता वाला सेंटेंस था, कंपल्सन वाला जो सेंटेंस था उसमें हमने पढ़ा we MUST reach school in time to avoid punishment. हमें पनिशमेंट से बचने के लिए समय पर विद्यालय पहुंचना चाहिए, एक प्रकार की कंपल्सन है। Number second, we MUST enter the office without any noise. हमने पहले पढ़ा कंपल्सन में we MUST enter the office, enter the office without any noise, बिना किसी आवाज़ के हमें ऑफिस में प्रवेश करना चाहिए। तो यहाँ भी मॉडल है वो MUST का प्रयोग हो रहा है। MUST के प्रयोग के द्वारा ही ऐसे सेंटेंसेस लिखते हैं। MUST का प्रयोग करके, MUST के प्रयोग के द्वारा ही हम इन्हें लिखते हैं। दूसरा हमारा था to, to express command, you must stay where you are, तुम्हें वहीं रुकना चाहिए जहां तुम हो, एक प्रकार की आज्ञा है। तो कमांड को एक्सप्रेस करने के लिए भी, प्रबल संभावना, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए, they are in a new dress, they must be going to a party, नए कपड़ों में है तो निश्चित रूप से पार्टी में जा रहे होंगे, एक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी शो हो रही है। तो ऐसे सेंटेंसेस भी हम, he has three cars, he must be a rich man, उसके पास तीन कारें हैं तो वो आवश्यक रूप से धनी होगा, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है। तो ऐसे सेंटेंसेस। इसके अलावा to express necessity, we must work hard to pass, हमें उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक रूप से कठिन परिश्रम करना चाहिए। तो ऐसे सेंटेंसेस भी MUST के द्वारा लिखे जाते हैं। We must have oxygen to save our lives, we must have oxygen to save our lives. अगला जो इसका प्रयोग है वो है आवश्यक परामर्श के लिए, to express strong advice. You are getting late, you are getting late, you must hire a taxi. तुम्हें देरी हो रही है अतः तुम्हें टैक्सी किराए पर ले लेनी चाहिए, एक प्रकार का स्ट्रॉन्ग एडवाइस है। इसके अलावा to express logical inference, Hari is an intelligent boy, he must get first division. Hari is an intelligent boy, he must get first division. Hari एक बुद्धिमान लड़का है, वह प्रथम श्रेणी अवश्य प्राप्त करे। तो ये लॉजिकल इन्फेरेंस है। लॉजिकल इन्फेरेंस को भी MUST के द्वारा शो किया जाता है। इसके साथ साथ जो हम पढ़ रहे थे वो था कि MUST NOT का प्रयोग बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में MUST NOT का प्रयोग भी फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है, तो MUST NOT का प्रयोग भी ध्यान में रखें। यूज ऑफ MUST NOT, इसका प्रयोग प्रतिबंध, वर्जना, मनाही, निषेध वाले सेंटेंसेस, प्रोहिबिशन वाले सेंटेंस को लिखने के लिए होता है। You have TB, you must not smoke. We must not park our vehicles at public places. आदेश तथा चेतावनी के साथ नकारात्मक सलाह व्यक्त करने वाले सेंटेंस है। To express order, negative advice with warnings. You must not overtake from the left, तुम्हें लेफ्ट से, बाएं से दूसरे वाहनों से आगे नहीं निकलना चाहिए। तो ऐसे सेंटेंसेज में MUST NOT का प्रयोग होता है। हमने मॉडल के रूप में आज की क्लास में MUST को पढ़ा। कल हम अगली टाइप की मॉडल को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।